अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, Zaki Goat Farm में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको दिखाएंगे एक हमारे फार्म की बकरी है जिसे बहुत ही गंभीर पेट की समस्या हो रखी है। हल्की फुल्की अगर परेशानी होती है तो आप किसी भी चीज़ से, छोटे मोटे चीज़ से, फंकी से या रुचा मैक्स या हिमालय बतीसा से उस कमी को दूर कर सकते हैं। लेकिन कभी कभार दोस्तों ऐसा हो जाता है कि ये परेशानी इतना ज़्यादा बढ़ जाती है। आप देख सकते हैं ये हमारी बकरी है, रात के सवा बारह बज रहे हैं और बकरी काफ़ी कराह रही थी। आप वीडियो में भी इसकी कराहट की आवाज़ सुन रहे होंगे और बकरी काफ़ी ज़्यादा छटपटा रही है क्योंकि बहुत ज़्यादा इसे एसिडोसिस हो चुका है। और जब मैं आके इसे देखा हूँ तो ये देखिए, मैं इसका सबसे पहले मैं इसका पेट धबधबा के देख रहा हूँ कि गैस बनी है या एसिडोसिस हो गया है, यानी पेट में पानी भरा है। देखिए मैं हिला रहा हूँ नीचे से, धोड़ी के पास से हिलाने पे पता चल जाता है दोस्तों कि इस बकरी को गैस बनी है या इसके पेट में पानी हो गया है। अब बकरी की छटपटाहट आप देख सकते हैं, बकरी को बहुत ही ज़्यादा गैस बनी हुई है। और ये ऐ-, ऐसा होता है कि बकरी शाम के टाइम खाना ज़्यादा खा लेती है, कुछ ऐसा खा ले जिसे हज़म करने में इसको दिक्कत होती है। जब बैठ के बकरी अपने बाड़े में आराम कर रही थी तब ये बकरी काफ़ी ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगी। रात में मैं इसे देखा तो बकरी काफ़ी परेशान थी। इसके लिए आपके साथ भी अगर कभी ऐसी परेशानी हो तो आप इसके लिए घरेलू इलाज भी कर सकते हैं। मैं आपको इस वीडियो में घरेलू इलाज भी बताऊंगा, एलोपैथिक इलाज भी ब-, बताऊंगा, यानी आप, आपको मैं दवा भी बताऊंगा पिलाने वाली, और देसी इलाज भी मैं इसका आपको बताऊंगा, और इस बीमारी का इंजेक्शन भी आप दोस्तों को बताऊंगा। आप जिस रूट में चाहें आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि अगर आपको इंजेक्शन लगाना ना आता हो तो दवा से भी काम चला सकते हैं। अगर दवा भी आपके पास ना हो तो देसी इलाज में भी मैं इसका इलाज बताऊंगा और बहुत ही सटीक और अच्छा इलाज आपको मैं बताऊंगा। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताता हूं इसका देसी इलाज। देसी इलाज में आपको 20 एम एल सोडा ले लेना है। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना है, 20 ग्राम सोडा जो बेकिंग पाउडर के नाम से मार्केट में मिलता है, वो आपको इसे लेके शीशी में घोल के पिला देना है। अगर आराम ना हो तो आधा घंटे के बाद ही आप इसके लिए एक अलग से नुस्खा तैयार कर लें। नुस्खे में आपको लेना यह है कि अगर बकरी आपकी 40 से 50 केजी की है तो प-, 10 ग्राम ले लें कोयला, आग में जला हुआ कोयला ले लें 10 ग्राम, और काली जीरी ले लें 5 ग्राम। काली जीरी की तासीर दोस्तों गर्म होती है और कड़वी भी होती है, इसे आसानी से बकरी खाएगी नहीं, और इसको पानी में डाल के बकरी को पिला दीजिए।
अगर काली जीरी आपके रसोई में मौजूद न हो तो कोयला ले लीजिए दस ग्राम। अगर आपका बड़ा जानवर, अगर छोटा जानवर है तो पाँच ग्राम ले लीजिए। और सरसों का तेल ले लीजिए दस एम एल। सरसों का तेल और कोयले को पीस के एक में मिला लीजिए और पाँच ग्राम बड़े जानवर में हींग ले लीजिए। इनको आपस में मिक्सअप करके इसे पिला दीजिए तो इससे भी आपको तुरंत राहत मिलेगी। अगर आपके पास मान लीजिए कि ये सारी चीज़ें न हो आपके फार्म पे तो टेम्पगो का नाम का एक सिरप आता है और ब्लास्टोसील नाम का भी सिरप आता है, जिसे अगर आपका जानवर 20 केजी का है तो 10 एमएल पिलाएँ 10 एमएल सरसों के तेल में मिला के। और अगर आपका जानवर 50 केजी का है तो 25 एमएल सरसों का तेल ले लें और 25 एमएल टेम्पगो या ब्लास्टोसील ले लें, इसे आपस में मिला के पिलाएँ। और अगर आपके पास ये चीज़ है, अगर इससे आराम न मिले तो फिर तब जाके आप इंजेक्शन के तरफ जाएं। इसमें आपको इंजेक्शन लगाना है, आराम इंजेक्शन लगाना है इसमें लगता है दोस्तों, और स्पास्टिक इंजेक्शन लगाना पड़ता है। 10 केजी बॉडी वेट पे एक एमएल लगाना पड़ता है। इस वीडियो में मैं आपको दिखा रहा हूँ जो बकरी काफ़ी परेशान आपको दिख रही है, अल्हम्दुलिल्लाह वो बकरी काफ़ी अच्छी है। बकरी को काफ़ी राहत हो चुकी है। अब ये सुबह की टाइम है, बकरी जुगाली भी कर रही है। दोस्तों ये सब होने के बाद आपको कम से कम तीन दिन तक सुबह शाम इसे मीठा सोडा ज़रूर देना है। तीन दिन तक दोस्तों मीठा सोडा इसको देना है। इसके बाद में सुबह शाम 10 से 15 ग्राम दे दीजिए तीन दिन तक, ताकि इसका पेट फिर से बराबर हो जाए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं हर रोज़ अलग अलग टॉपिक की वीडियो लेके आता हूं आप दोस्तों के सामने, जिससे आपका फ़ायदा होता है। अल्लाह हाफिज़ दोस्तों।